Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. यहाँ पर लेकर के आए हैं आपके लिए डिटर्मिनेंट एंड मैट्राइसेस के कुछ शॉर्टकट बहुत ही बेहतरीन, जो स्पेशली आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए आपके बहुत मददगार होंगे। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज की क्लास को। तो सबसे पहला शॉर्टकट लिखिए दोस्तों। पहला शॉर्टकट ये है कि अगर आपके पास एक कोई ए मैट्राइसेस इस फॉर्म में दिया गया है one A zero one, okay, one A zero one आपके पास कोई ए मैट्राइसेस दिया गया है, तो बिना कुछ करे a to the power n का आंसर नोट कर दीजिए। ऐसे क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं। One N A and zero one, मतलब एन पावर का सीधा अटैक किस पे होगा, इस वाले टर्म पे होगा। इसको आप कैसे फाइंड करते हैं, ए की पावर टू, ए की पावर थ्री, ए की पावर फोर निकाल करके, बट हमारा ऑब्जेक्टिव यहाँ पे केवल शॉर्ट ट्रिक एनालिसिस करना है, इसलिए मैं मेथड के बारे में नहीं जाऊँगा। सो यदि मैं ए की पावर थ्री की बात करूँ तो आंसर कितना आएगा, one three A zero one, okay. देखिए इस टर्म पे अटैक हुआ है। फॉर्मेट याद रखिएगा, ए हमेशा क्या दिया रहेगा आपको, हमेशा आपको वन ए जीरो वन इस तरीके का दिया रहेगा, तभी ये शॉर्ट ट्रिक अप्लाई होगी। सब में ये शॉर्ट ट्रिक अप्लाई नहीं होगी। अगर आप ए की पावर फोर की बात करते हैं सो क्या हो जाएगा, वन का वन ही रहेगा, ए का कितना हो जाएगा फोर ए और जीरो और वन, मतलब केवल इस टर्म में अटैक हो रहा है। अगर आप पावर एन की बात करते तो एन यहाँ पे हो जाएगा। तो ये पहला रिजल्ट हमारा कंप्लीट हुआ, इसको नोट कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट शॉर्टकट की बात करते हैं, अगला शॉर्टकट देखेंगे। तो अगला शॉर्टकट है आपके पास कि अगर आपके पास दो मैट्राइसेस हैं जिनका डिटर्मिनेंट ए इंटू बी है, तो इनके लिए क्या थ्योरम लगती है कि determinant A into B equals to होता है determinant of A multiply by determinant of B and equal to determinant of B into determinant of B into determinant of A. So ये थ्योरम इसमें लगा करती है, ओके। और यहाँ याद रखिएगा कि ए एंड बी जो डिटर्मिनेंट हैं ये दोनों सेम ऑर्डर के हैं। यहाँ पर वेयर ए एंड बी, मैंने डिटर्मिनेंट बोल दिया, sorry, matrices are the matrices with same order, मतलब ये सेम ऑर्डर के आव्यूह हैं, matrices with same order, okay. It means अगर ए का भी ऑर्डर एन है और बी का भी ऑर्डर कितना है, एन है, सो आप लिख सकते हैं यहाँ पे क्या, आप लिख सकते हैं ए इंटू बी, दोनों मैट्राइसेस के गुणे का मल्टीप्लाई का जो डिटर्मिनेंट होगा that is equals to A determinant into B determinant, okay. दोनों के मल्टीप्लाई के क्या होगा, इक्वल होगा। इस तरीके से यहाँ से एक बहुत ही गजब की थ्योरम आपके पास आ रही है। एक तो थ्योरम आप ये नोट कर लो, पहली चीज़ तो ये नोट कर लो, पहला रिजल्ट ये है। अब नेक्स्ट रिजल्ट की ओर चलते हैं जो कि इसी रिजल्ट से आगे बना हुआ है। वो क्या है, आपने देखा ए इंटू बी का determinant equal to A determinant into B का डिटर्मिनेंट। अगर आप यहाँ पे बी के प्लेस पे ए रख देते हैं तो क्या आ जाएगा, determinant A into determinant A. तो मोर बेटर अगर आपके पास ए स्क्वायर का डिटर्मिनेंट आ गया तो उसे आप मत निकालिए, आप डिटर्मिनेंट ए का निकाल के क्या कर दीजिए, स्क्वायर कर दीजिए, ठीक है ना। तो आपको, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत मेहनत लगेगी बट यहाँ आपको बहुत कम मेहनत लगेगी, है ना। स्पेशली यदि थ्री क्रॉस थ्री का है तो मल्टीप्लाई करने में आप थक जाओगे, बट डिटर्मिनेंट ए का स्क्वायर निकालने में आप बड़ी आसानी से कर लोगे। तो एक शॉर्ट ट्रिक क्या बन गई हमारे पास, एक हमारे पास बन गई ए क्यूब का determinant equals to determinant A का क्यूब। अगर आप बोलोगे ए की पावर फोर आ गया आपके पास तो थोड़ा ना मल्टीप्लाई करते रहोगे, पागल हो जाओगे ऐसे में तो। सो डिटर्मिनेंट ए की पावर कितना आएगा, फोर आएगा। अगर आप ए टू दी पावर फाइव का डिटर्मिनेंट की बात करो तो ये कितना आएगा, डिटर्मिनेंट ए की पावर फाइव। इसी तरीके से ये मैं शॉर्टकट लिख सकता हूँ फाइनली, जो हमारा शॉर्टकट बना है कि अगर आपके पास ए की पावर एन का डिटर्मिनेंट हो, this is equals to determinant of A की पावर एन। बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्टकट है, बना लीजिए इसको, बहुत ही काम का शॉर्टकट, काफ़ी सारे क्वेश्चंस इससे बनेंगे, सो दिस इज इंपॉर्टेंट. चलिए अगले शॉर्टकट की तरफ प्रवेश करते हैं। अगला शॉर्टकट भी इससे है। मान लीजिए अगर आपके पास कोई डिटर्मिनेंट मैट्राइसिस ए है जिसका ऑर्डर एन है, ओके, सो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो ए एन, और दूसरा आपके पास मैट्राइसिस बी है जिसका ऑर्डर कितना है वो भी एन है, ओके। तो अभी आपने क्या सीखा, आपने ये सीखा determinant A B is equals to determinant of A into determinant of B, सारणिक ए बी बराबर सारणिक ए सारणिक बी, ऐसा सीखा आपने। अब मैं आपको यहाँ पे एक रूल बता रहा हूँ जो और मज़ेदार है। देखो क्या है वो रूल मज़ेदार। अगर आपके पास m है और a और b है, m क्या है, कोई कांस्टेंट है, ओके, m क्या है, कोई कांस्टेंट यानी कि नियतांक है, तो क्या रूल लगेगा इसका, बहुत ही प्यारा सा रूल है। M की पावर में मैट्रिक्स का जो ऑर्डर है वो रख दो, यानी कि इसका जो क्रम है वो रख दो, और फिर determinant A into determinant of B. ये बहुत शानदार ट्रिक है, ओके। फिर से इसको एक बार मैं आपके लिए लिख रहा हूँ, क्या ट्रिक है देखिए। ट्रिक ये है कि आपके पास कोई m नियतांक है और दो मैट्रिक्स आपके पास हैं, two matrices A and B, and this determinant equals to m to the power n. What is n? n जो है दोनों मैट्रिसेस का ऑर्डर है, क्योंकि यहाँ पे ए का ऑर्डर भी कितना है, n है, और बी का ऑर्डर भी कितना है, n है, ओके। ए का ऑर्डर भी कितना है, n है, और बी का ऑर्डर भी कितना है, n है। तो दोनों मैट्रिसेस के ऑर्डर क्या है, n n है। तो यदि इसको खोलोगे तो क्या आएगा, m to the power n matrices A का डिटर्मिनेंट एंड मैट्रिसेस बी का डिटर्मिनेंट, तो ये आएगा आपके पास में, ओके। इसको बार बार लिख करके याद कीजिए, this is very very important. अगर क्वेश्चन आएगा तो ये आपकी बहुत मदद करेगा, अदरवाइज आपको सॉल्व करने में बहुत प्रॉब्लम होगी, बहुत टाइम लगेगा। तो शॉर्टकट टेस्ट से सॉल्व कर सकते हैं। एक बार फिर मैं लिखता हूँ, M A B equals to M to the power N determinant A determinant B. इनको लिखने से ही काम बनता है, बार बार लिखिए, बार बार लिखिए, ओके। बार बार लिखेंगे तो आपको याद हो जाएगा। M A B equals to M to the power N determinant A और डिटर्मिनेंट बी, इस तरीके से ये एक मैट्रिसेस का शॉर्टकट हो गया। चलिए अगला शॉर्टकट लेते हैं।
अगला शॉर्टकट देखिए, अगला शॉर्टकट बड़े ही काम का है, बड़े ही मज़ेदार शॉर्टकट है। देखिए आपको मैं यहाँ पे सिखा रहा हूँ pre multiplication and post multiplication. Pre multiplication and post multiplication, दो अलग अलग चीज़ें मैं आपको यहाँ पे सिखाऊँगा। और ये जो प्री मल्टीप्लिकेशन पोस्ट मल्टीप्लिकेशन है, ये किसके कंटेक्स्ट में है? ये मैट्रिक्स के कंटेक्स्ट में है, ओके। मैट्राइसेस भी बोलते हैं, मैट्राइसेस के कंटेक्स्ट में है। चलिए, तो क्या है, सबसे पहले मैं आपको सिखाता हूं प्री मल्टीप्लिकेशन। प्री मल्टीप्लिकेशन कहता है कि दोनों तरफ आप किसी मैट्रिसेस का प्री मतलब पहले मल्टीप्लाई करो। तो जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास कोई मैट्रिक्स इक्वेशन है A X equal to B, okay, आपके पास कोई मैट्रिक्स इक्वेशन है A X equals to B, excuse me, yes. So मैं कह रहा था कि अगर आपके पास में कोई मैट्रिक्स मल्टीप्लिक इक्वेशन है A X equal to B, और अगर आप यहाँ पे सॉरी बी, अगर आप यहाँ पे ए इनवर्स का प्री मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या हो जाएगा देखिए, तो A inverse into A X equals to A inverse into B, ऐसे लिखिए जरूर प्री मल्टीप्लाई में। अब ए इनवर्स इंटू ए, क्योंकि मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, कम्यूटेटिव, कम्यूट सॉरी कम्यूटेटिव नहीं, एसोसिएटिव होता है, मतलब साहचर्य नियम का पालन होता है इसमें। सो, हम इसको कैसे लिख सकते हैं, ए इनवर्स इंटू ए को साथ में ले लीजिए, एक्स को पीछे धकेल दीजिए, this is equals to A inverse into B, okay. अब ए इनवर्स इंटू ए कितना होता है, आई होता है। Now I multiply by X equals to A inverse into B. अब एक्चुअली एक्स भी एक मैट्रिक्स आने वाला है, तो we know कि आई जो होता है एक आइडेंटिटी एलिमेंट होता है, so there is no change in X equals to A inverse into B. तो एक इनवर्स निकालने का तरीका ये है, X equals to A inverse into B. अब आइए देखते हैं हम पोस्ट मल्टीप्लिकेशन। ये तो प्री मल्टीप्लिकेशन आपने देख लिया, now see the post multiplication. Post multiplication आपने सुना होगा ना, pre and pro, pre and post, pre paid post paid, ऐसे नाम आते हैं। सो चलिए, तो अपने पास अपने पास अब देखते हैं अपन क्या देखते हैं, पोस्ट मल्टीप्लिकेशन, ठीक है ना। तो आम, आपके पास पोस्ट मल्टीप्लिकेशन के लिए मैं क्या ले सकता हूं, suppose X A equals to B आपको गिवन है, okay, X into A equals to B यदि आपके पास ये गिवन है, ओके। ऑर्डर सपोर्ट करना चाहिए एक्स ए इंटू बी का। आप जानते हैं कि मैट्रिक्स में मल्टीप्लिकेशन के लिए ऑर्डर की बाध्यता होती है, तो एक्स इंटू ए सपोर्ट करना चाहिए, ओके। एक्स इंटू बी आपको ए बी दिया है। अब आपको यहाँ पे प्री मल्टीप्लाई से काम नहीं चलेगा। अब अगर आप यहाँ पे प्री मल्टीप्लाई करते हो तो वो कोई काम का नहीं है, अब आपको पोस्ट मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो X multiply by A into A inverse Okay, x multiply by A into A inverse that is equals to B into A inverse, ये हो गया। Okay, so x multiply by A into A inverse that is equals to B into A inverse, done. So x into I that is equals to B into A inverse, so x equals to B into A inverse. Okay right, तो देखिए आपके पास यहाँ पे क्या आ गया, x equal to B A inverse आया है। और पहले प्री मल्टीप्लाई में क्या आया था, देखिए आपके पास में प्री मल्टीप्लाई में आया था x equal to A inverse into B. तो दोनों रिजल्ट यहाँ पे अलग अलग हैं, दोनों को ध्यान रखिएगा। अगर आप प्री मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो x equal to A inverse into B देता है आपके लिए, और अगर आप पोस्ट मल्टीप्लाई करते हैं तो x equal to B into A inverse मिलता है आपको, ठीक है। तो ये रिजल्ट थोड़ा सा अलग है उससे, तो ध्यान रखिएगा। ये कहलाती है हमारा pre multiplication and post multiplication, depend करता है कि क्वेश्चन कैसा दिया है उसके बेसिस पे ये आप कर पाएंगे। चलिए नेक्स्ट कुछ शॉर्टकट की तरफ चलते हैं। अगला शॉर्टकट देखिए, अगला शॉर्टकट है A into adjoint A, A into adjoint A that's is equals to determinant of A multiply by I. भाई very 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 important. Okay, A into adjoint A equals to determinant of A into कितना आई, ये होता है। मतलब ये एक्चुअली क्या है, ये भी मैट्रिक्स है और ये भी मैट्रिक्स है, मैट्रिक्स और मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई कितना होता है, यही होता है। और मैं आपको बता दूं कि ए और एडजॉइंट ए का जो मल्टीप्लिकेशन होता है वो कम्यूटेटिव भी होता है, तो चाहे आपको ए इंटू एडजॉइंट ए आ जाए या आपको adjoint A multiply by A आ जाए, so it will be always determinant of A into I, means the product of the um, two matrices here, A into adjoint A and adjoint A into A is equal to commutative, and this will be equals to determinant of A into I. Yes, moving to the next concept, determinant of A into adjoint A. Okay, ये क्या होगा, determinant of A into adjoint A. अब देखो भाई ये कैसे निकलेगा। अभी आपने क्या सीखा, आपने देखा था कि A into adjoint A equals to determinant of A into I. And now determinant of A क्या है, determinant of A एक कांस्टेंट टाइप बिहेव कर रहा है आपके सामने। ओके, किस टाइप बिहेव कर रहा है, कांस्टेंट टाइप बिहेव कर रहा है। डिटर्मिनेंट ऑफ ए जो है इज समथिंग लाइक कांस्टेंट। तो मैं मानता हूँ डिटर्मिनेंट ए को मैं सपोज कर लेता हूँ k। So what is equals to, it is equals to k into I. Okay, k into I कैसा दिखाई देगा आपके सामने, k zero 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 k zero and zero zero k, इस तरीके का कुछ आपको दिखाई देगा। This is A into adjoint A.
ओके, अब समझना भाई, बहुत ही प्यार से समझना। ये आपके पास आ चुका है। आगे चलते हैं, अगले पेज में समझा रहा हूँ आपको। देखिए आपने मैंने क्या बताया था, A into adjoint A, A multiply by adjoint A equals to determinant of A into I. Determinant of A किसके जैसे बिहेव कर रहा है, कांस्टेंट के जैसे, तो you can write determinant of A को मैंने क्षण भर के लिए के ले लिया है। For instant I suppose this determinant A as K, so A into adjoint A this is equals to K into A. Now क्या करो, आप इसका मॉड ले लो, मॉड नहीं डिटर्मिनेंट ले लो, ए इंटू एडजॉइंट, अभी तक तो मैट्रिक्स था, तो A into adjoint of A this is equal to determinant of K A, okay, determinant of K A. अब देखिए इसको अलग कर दीजिए, डिटर्मिनेंट ए और डिटर्मिनेंट ऑफ एडजॉइंट ए, अभी अभी मैंने आपको बताया था कि ये अलग अलग हो जाते हैं। इक्वल्स टू ऑर्डर अगर ए का एन है तो मैंने बताया था K to the power N into determinant of A, okay, K to the power N into determinant of A, okay, K to the power N into, एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे कोई मिस्टेक हो रही मुझसे, यस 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 यस, यहाँ पे गलती क्या हो गई मुझसे, मैंने इसको आई था ना, यस यस, यहाँ पे गलती हो गई। चलिए इस लाइन को मैं इरेज ही कर देता हूँ पूरी पूरी, फिर आपको समझाता हूँ। सॉरी बच्चों, यहाँ पे थोड़ी गलती हो गई थी मुझसे। सो ये A into adjoint equals to K into I हो गया है, ओके। अब चलिए आप इसको डिटर्मिनेंट ले लीजिए। So A determinant adjoint A this is equals to K I का डिटर्मिनेंट, ओके। सो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, डिटर्मिनेंट ऑफ ए, और इसको मैं लिख सकता हूँ एडजॉइंट ऑफ ए का determinant this is equals to K I का determinant. You know this is equals to K to the power N आएगा, क्योंकि आई का डिटर्मिनेंट कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, और कांस्टेंट की पावर कितनी आती है, एन आती है, ओके। क्योंकि मल्टीप्लाई करने के बाद डिटर्मिनेंट ले लिया जाए तो मतलब हर रो या कॉलम से बाहर आ जाता है, और K to the power N. अब ये देखिए आपके पास में क्या है, ये क्या था, डिटर्मिनेंट ए को तो हमने के ही सपोज किया था ना, so it will equal to K into adjoint A this is equals to K to the power N. So आपके पास में एडजॉइंट ए कितना बचेगा, एडजॉइंट ए आपके पास बचेगा के की power N minus one. So finally, sorry determinant भी है, so finally determinant of adjoint A this is equals to K to the power N minus one. So determinant of adjoint A equals to determinant A to the power N minus one. This is your answer, ये बनेगा। चलिए ठीक है ना। तो मेनली अगर कि कुछ भी समझ में ना आया हो आपको, तो आपको सीधे एक ही चीज़ याद करनी है कि डिटर्मिनेंट ऑफ एडजॉइंट ए कितना होता है, वो होता है डिटर्मिनेंट ऑफ ए की पावर एन माइनस वन। बस आपको केवल ये याद रखना है, ओके। तो दो ट्रिक्स मैंने अभी अभी आपको बताई, एक बताई मैंने ए इंटू एडजॉइंट ए, ओके, सॉरी इसका मॉड हटा दो। A into adjoint A is equals to होता है डिटर्मिनेंट ए इंटू आई। फिर अगर आप इसका वो ले लेते हो, ए इंटू एडजॉइंट ए का डिटर्मिनेंट ले लेते हो, तो क्या हो जाएगा, ये डिटर्मिनेंट ऑफ ए की पावर एन हो जाएगा। और अगर यहाँ से एडजॉइंट ए को अकेले कर देते हो तो ये कितना हो जाएगा, डिटर्मिनेंट ऑफ ए की पावर एन माइनस वन। तो ये ट्रिक्स आपके लिए बहुत ज़रूरी है, है ना, बहुत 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 ज़रूरी है। इनको प्लीज़ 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 आप लोग इनको याद कर लो। डन, चलते हैं आगे की ट्रिक्स की तरफ। चलो भाई, अब देखो अगली जो ट्रिक मैं बता रहा हूँ आपकी सीबीएसई बुक में भी लिखी हुई है और बहुत इंपॉर्टेंट है। तो adjoint of A into B, adjoint of A into B, तो adjoint of A into B, adjoint हमेशा उल्टा चलता है, याद रखना, है ना। जैसे कि ट्रांसपोज में चला करता है वैसे एडजॉइंट में भी चलता है, उल्टा हमेशा चलता है। So adjoint of A into B that is equal to adjoint of B multiply by adjoint of A, adjoint of A, adjoint of B multiply by adjoint of A. बिल्कुल ठीक इसी तरीके से ए बी का transpose that is equal to B transpose into A transpose. Okay, A B का inverse that is equals to B inverse multiply by A inverse. तो ये जो कुछ शॉर्टकट है इनको याद रखिएगा। तो एडजॉइंट में भी आपके पास में adjoint of A that is equals to adjoint of B into adjoint of A. ठीक, डन। इस तरीके से ये शॉर्टकट हो गया हमारा। चलिए एक और शॉर्टकट लिखिए एडजॉइंट से रिलेटेड, क्या है ये होता है एडजॉइंट ऑफ के ए। अगर आपके पास कोई मैट्रिक्स ए दिया है उसका के टाइम्स का adjoint this is equals to K to the power N minus one, K to the power N minus one times adjoint of A, K to the power N minus one adjoint of A, where N क्या है, एन जो है ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स है, एन जो है उस मैट्रिक्स का क्या है ऑर्डर है। एक बार फिर से लिख लीजिए आप लोग अपनी कॉपी में, इसको बार बार प्रैक्टिस करिए कि अगर आपके पास में एडजॉइंट ऑफ के ए आ जाए तो क्या फॉर्मूला गया, K to the power N minus one into adjoint of A, K to the power N minus one times adjoint of A, where N is the order of the matrix. Okay, K to the power N minus one adjoint of A. चलिए नेक्स्ट ट्रिक की तरफ चलते हैं मैट्राइसिस का। अगला ट्रिक लिखिए, अगर आपके पास कोई मैट्रिक्स मैं दे रहा हूँ A equals to one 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 one, ये दिया है, ओके वन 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 वन, तो A to the power N कितना होता है, हमेशा के लिए इसको याद रखिए, A to the power N equals to two to the power N minus one, इधर भी आएगा, इधर भी टू की पावर एन माइनस वन, इधर भी टू की पावर एन माइनस वन और इधर भी टू की पावर एन माइनस वन। बहुत काम का रिजल्ट है ये। जैसे आपको मान लो ए स्क्वायर आ गया तो आपको क्या करना है, टू की पावर, टू की पावर हर प्लेस में क्या आएगा, एन की जगह क्या है टू बैठा हुआ है, तो टू की पावर टू माइनस वन, तो टू की पावर टू माइनस वन यहाँ भी, यहाँ भी टू की पावर टू माइनस वन, यहाँ भी टू की पावर टू माइनस वन, यहाँ भी टू की power two minus one. It means answer आपका कितना आएगा टू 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 टू, अगर आप ले रहे हो तो, है ना, ये आपका आंसर आएगा। अगर आप ए की पावर फाइव कर रहे हो तो कितना आएगा, टू की पावर फाइव और माइनस वन। ओके, क्या आएगा हर जगह? टू की पावर फाइव और माइनस का वन, ऊपर ही रहेगी पावर, नीचे मत कर देना। तो टू की power five minus one, two की पावर फाइव कितना होता है? थर्टी, टू की पावर फाइव माइनस वन मतलब टू की पावर फोर हो जाएगा ये। ओके, ये आपके पास में कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा आपके पास में टू की पावर फोर एंड टू की पावर अगर आप इसको फोर करोगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पे? सिक्सटीन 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 सिक्सटीन। तो याद रखिएगा कि अगर आप ए की पावर एन करते हैं तो हर बार जो यहाँ पे एक्सप्रेशन बनेगी वो बनेगी टू की power n minus one, two की power n minus one, two की power n minus one, two की पावर एन माइनस वन। इस टाइप के काफ़ी सारे क्वेश्चंस कई बार एग्जाम में आ चुके हैं, ठीक है ना। तो ट्रिक पे काफ़ी सारी बढ़िया बढ़िया ट्रिक मैं बता रहा हूँ आप लोग को, बहुत आराम से इस पर प्रैक्टिस करिए, मज़ेदार ट्रिक्स हैं। तो जैसे ये देख लीजिए, पुरानी ट्रिक रिकॉल करा दूँ, adjoint of K A equals to K to the power n minus one adjoint A. और अभी मैंने आपको ये बताई है ना, टू की power n minus one, two की power n minus one, two की power n minus one, two की पावर एन माइनस वन। तो बार बार लिखिए इन ट्रिक्स को, लिखने से ही ट्रिक्स याद होती हैं और प्रैक्टिस कीजिए। कोई मतलब ऐसा नहीं है कि आप एग्जाम के एक दिन पहले सोचोगे या दो दिन पहले पढ़ोगे तो सोचोगे कि इनको मैं याद कर लूँ, बिल्कुल कभी पॉसिबल नहीं है। आप इनको बार बार इनको अपने उपयोग में लाइए, जहाँ भी आप बैठते हैं, पढ़ते हैं, लिखते हैं, सोते हैं, खाना खाते हैं, वहाँ पर आप इन ट्रिक्स को लिख करके रखिए, तब ये ट्रिक्स आपको याद हो पाएँगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन अगर आपके पास ए इस टाइप का है, है ना, ए आपके पास में इस टाइप का है कि ए आपके पास में है कॉस थीटा और साइन थीटा, यहाँ पे माइनस साइन थीटा और यहाँ पे कॉस थीटा है, ये आपके पास में है। और आपसे डायरेक्टली ए की पावर एन पूछा जा रहा है, मतलब एन की जगह कुछ भी हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है। तो याद कर लो, जैसे मान लो आपको ऐसे बोलिए कॉस ए की पावर थ्री, तो क्या करोगे, तो ट्रिक याद कर लो, ए की पावर एन है तो यहाँ पे आता है सॉल्व करने पर कॉस एन थीटा, ये होता है साइन एन थीटा, ये होता है माइनस साइन एन थीटा और ये होता है कॉस एन थीटा। ये हुआ करती डायरेक्ट ट्रिक। ओके, तो यदि मैं एग्जांपल मैंने ए की पावर टू आपसे पूछ लिया तो आप मेरे को क्या जवाब दोगे, कॉस टू थीटा यहाँ भी आएगा और कॉस टू थीटा यहाँ भी आएगा, यहाँ पे माइनस वाला साइन टू थीटा और यहाँ पे प्लस वाला साइन टू थीटा। बस ये आपको याद रखना इस तरीके से, है ना, डन। चलिए अगला शॉर्टकट आप मेरे को बताइए। अगला शॉर्टकट मैं आपसे पूछूँगा, ऐसा कौन सा मैट्रिक्स है कि एक ही टाइम में वो सिमेट्रिक भी है, सिमेट्रिक भी है और एक ही टाइम में वो स्क्यू सिमेट्रिक भी है। ऐसा कौन सा मैट्रिक्स है वो जो सिमेट्रिक भी है और स्क्यू सिमेट्रिक भी है, मतलब एक ही साथ सममित भी है और विषम सममित भी है। बताओ भाई, बहुत ही प्यारा मैट्रिक्स है। ऐसा कौन सा मैट्रिक्स है एट अ सिंगल टाइम वो सिमेट्रिक भी है, स्क्यू सिमेट्रिक भी? तो इसका आंसर है नल मैट्रिक्स, जिसको ओ से रिप्रेजेंट करते हैं। So null matrix is the matrix which is symmetric as well as skew symmetric. So this is done guys. This is, uh, all from the my side from the chapter matrices. कैसा लगा आपको मेरा वीडियो ये वाला? कैसे ही वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ हमें मोटिवेट कीजिए, मैं आपके लिए ज़रूर ऐसे बढ़िया बढ़िया वीडियो लेकर के आऊँगा, इसकी तैयारी करिए। Thank you so much guys.